हम्म तो गाइस आज की वीडियो आप लोगों की रिक्वेस्ट पर बना रहा हूं और आप में से बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट सेक्शन में कमेंट सेक्शन में कमेंट सेक्शन में कमेंट सेक्शन में इतने ज़्यादा कमेंट्स किए कि भाई मैं मजबूर हो चुका हूं ये वीडियो बनाने पर। जी हाँ, आप लोगों ने कमेंट्स ये किया कि भाई पोटैटो कैनन कैसे बनाए, इसमें क्या डालते हैं, ये किस तरीके से बनाई जाती है और इसका इतना ज़्यादा प्रेशर क्यों है। इतने सारे सवाल, सभी सवालों का जवाब इस वीडियो में आपको मिलने वाला है। तो चलिए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। और हाँ, बात कान खोलकर सुनिएगा, ऐसा करने की कोशिश घर पर कभी भी मत करना और सोचना तो दूर की बात है, जानलेवा भी हो सकता है। तो हम इस तरह का भी कोई भी रिकमेंड नहीं करते कि आप इस तरह का कोई भी एक्सपेरिमेंट घर पर करो। अगर करना है तो भाई कहीं अलग जाकर करना, किसी फैमिली में मत करना, काफ़ी ज़्यादा डेंजरस साबित हो सकता है। तो आज की वीडियो में आपको दिखा देते हैं हमारी पोटैटो कैनन। गाइस यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, छोटू ये वाली उठाओ। गाइस यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, ये है हमारी मेटल की पोटैटो कैनन। और मेटल जैसा कि आप जानते हैं कि कोई भी मेटल है, लोहा है, स्टील है, आ, किसी भी टाइप का, फॉर एग्जांपल अगर बात की जाए किसी भी टाइप का मेटल है तो वो कितना ज़्यादा मजबूत होता है आप लोग बेहतर जानते हैं। ये भी मेटल का बना हुआ है और ये जो कैनन है इसकी शेप आप चेक कर सकते हैं। कैमरामैन इसकी शेप शो करवाएं। फ्रंट से पतली है और यहाँ पर वेल्ड किया है और इसके बाद यहाँ पर मोटा पाइप लगा दिया गया। एंड पर ढक्कन लगाने के लिए यहाँ पर चूड़ीदार ढक्कन था और पिछली वीडियो में ये भी टूट गया और अब न्यू ढक्कन यहाँ पर लगाएंगे प्लास्टिक का। जब इसमें हम यहाँ पर गैस डालते हैं तो इसके बाद ढक्कन को टाइट कर देते हैं और इलेक्ट्रॉनिकली यहाँ पर इग्निशन सिस्टम के थ्रू अंदर इलेक्ट्रॉनिकली स्पार्क हम क्रिएट करते हैं, जिसकी वजह से अंदर मौजूदा गैस को आग लग जाती है और प्रेशर इंक्रीज होता है और आगे से भाई साहब निकलता है प्रेशर से हमारा लोहे का गोला और जो भी निशाने पर होगा उसका तो हो जाएगा काम तमाम। तो यहाँ पर अगर बात करें, ये है हमारी प्लास्टिक की कैनन और इसे हमने यूज़ में इतना ज़्यादा नहीं लिया क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा रिस्क रहता है, प्लास्टिक फट भी सकता है क्योंकि प्रेशर भाई आपको पता है कि कितना ज़्यादा प्रेशर होता है। और ये प्लास्टिक का पाइप है नॉर्मल, आप चेक कर सकते हैं। और यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं प्लास्टिक की बैक साइड पर बॉटल है। यहाँ पर इग्निशन सिस्टम के लिए यहाँ पर हमने सुराख कर रखा है, आप चेक कर सकते हैं। अंदर दो वायर्स लगाई और आप जानते हैं कि फिर क्या करना है, थ्री टू वन करना है और इसका भी काम तमाम। बूम।
इस तरह की आवाज़ आने वाली। तो भाई ये जो दो आ, हमने पोटैटो कैनन बनाई है, इतनी कमाल की हैं, इतनी कमाल की हैं। हमने इतने सारे एक्सपेरिमेंट इसके साथ किए। अगर आपने पिछली वीडियोस नहीं देखी आपने हमारी, तो पिछली वीडियोस आप चेक कर सकते हैं, वहाँ पर जा सकते हैं। और इनका प्रेशर दिन ब दिन दिन ब दिन दिन ब दिन हम इंक्रीज़ करते रहे हैं। और सबसे पहले जब मैंने बनाई थी और यहाँ पर यही पोटैटो कैनन थी, और यहाँ पर अगर बात की जाए इसमें बिल्कुल भी प्रेशर नहीं था। मुझे पता नहीं था कि फ्यूल इसमें कौन सा डालना है। फ्यूल के चक्कर में हम काफ़ी ज़्यादा टाइम वेस्ट करते रहे। फ्यूल में इसमें सबसे पहले मैंने कौन सा डाला था ये भी बात के शेयर कर देता हूँ आपके साथ। सबसे पहले जो फ्यूल हमने इसमें डाला था वो था एक नॉर्मल बॉडी स्प्रेयर। जी हाँ, बॉडी स्प्रे। इसके बाद हमने डाला पेट्रोल। पेट्रोल की चंद बूंदें इसमें डाल दी और प्रेशर इंक्रीज़ करने के चक्कर में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आया। पेट्रोल ने काफ़ी हद तक प्रेशर दिया। लेकिन अब जो है हम छोटू वो गैस ले आओ। अब जो है हम इसमें गैस डालते हैं जो कि नॉर्मल गैस, बुटेन गैस है, लाइटर भरने में मदद देती है। आप चेक कर सकते हैं ये गैस है और ये हम इसमें डाल देते हैं। ये लिखा हुआ है, ये हम इसमें डालते हैं और इसका जो प्रेशर है इतना ज़्यादा इंक्रीज़ हो चुका है कि हमें खुद डर लगता है कि भाई ये जो निकला हुआ गोला है मुड़ के वापस ना आ जाए। हम भाग जाते हैं, नीचे चले जाते हैं, नीचे से थ्री टू वन करते हैं और इसके बाद फाइनली फायर कर देते हैं। तो इतना सा था बस, कुछ इसमें ज़्यादा टॉपिक वाली बात नहीं है, जस्ट इतना सा हमने जुगाड़ काम किया हुआ है, कोई इसमें मुश्किल नहीं है। पहले छोटा पाइप है, फिर बड़ा पाइप है, आप चेक कर सकते हैं। और बैक साइड पे बंद करने के लिए हमने ये लोहे की चूड़ीदार कोई चीज़ थी, इसे हमने लोहे का नट था तो इसे हमने वेल्ड कर दिया। और बैक साइड पे ढक्कन प्लास्टिक का हम लगा देते हैं जिसमें चूड़ी बिल्कुल इसके साइज़ के बराबर है। और जस्ट यही है पोटैटो कैनन। और इसमें कोई इजाफी फंक्शन नहीं है, ना तो इसमें कोई बारूद किसी भी टाइप का डलता है, ना कोई एक्स्ट्रा इसमें कोई चीज़ हमें नीड पड़ती है, कुछ भी नहीं यहाँ पर नीड, नीड होती। बस इतना सा हमारा एक्सपेरिमेंट था। अक्सर दोस्त ये नहीं कर पाते, जिसकी वजह से कमेंट सेक्शन में इतने ज़्यादा कमेंट्स किए कि भाई मैं मजबूर हो गया वीडियो बनाने पर। मैं भी सोच रहा था कि एक दिन में सभी क्वेश्चन जो हैं वो आपके क्लियर कर दूं, और आई होप कि अब इसके बारे में कोई क्वेश्चन आपके माइंड में नहीं रहेगा। अगर है फिर भी है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट्स कर दीजिएगा, बस। अगर फिर भी है करना ज़रूर है, ठीक है। आपको भाई इंशाअल्लाह ताला कमेंट्स में ही क्लियर करने की कोशिश करेगा। अगर कमेंट्स में नहीं हो पाई तो वीडियो स्पेशली आपके लिए बनाऊंगा। अगेन इजाज़त चाहते हैं, अल्लाह हाफिज़।